चुंबक के ध्रुव किसे कहते हैं और चुंबक के जो ध्रुव हैं वहाँ कितने होते हैं तथा उन सभी की परिभाषाएँ आज हम देखने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो आप जानिए कि चुंबक क्या है, चुंबक किसे कहते हैं कि देखिए जो भी लोहे की बनी हुई वस्तु, जैसे लोहा हो गया, कोबाल्ट हो गया, निकिल हो गया, देखिए इतनी बड़ी लोहे की बनी हुई वस्तुओं को भी ये छोटी सी चुंबक अपनी ओर खींच रही है। देखिए, तो इसी को कहते हैं हम चुंबक, कि जो लोहे की बनी हुई वस्तुओं को, निकिल कोबाल्ट की बनी हुई वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करे, वहाँ चुंबक कहलाएगी। अब इस चुंबक को आप गौर से देखिए, एक और चुंबक ले लेते हैं, इसको भी आप गौर से देखिए, ठीक है। एक चुंबक और है यहाँ पर सामने, इसमें भी देखिए, छोटी सी चुंबक, सारे चुंबक आपके सामने मैं रख रहा हूँ। यहाँ देखिए यही चुंबक है और इसके बाद में यही एक और चुंबक है, पर देखिए इसको यदि हम पलटी करेंगे तो ये भी लाल है, ये इसको मैं उलट रहा हूँ। तो आप गौर से देखिए इन चुंबकों पर यहाँ पर लिखा हुआ देखिए एस, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, एन लिखा हुआ देखिए नज़र आ रहा हो तो, यहाँ पर भी एन है, एस है, एन है और एस है, यहाँ पर भी एन है और एस है। तो यहाँ तो क्लियर हो गया है कि चुंबक के जो ध्रुव है वहाँ दो होते हैं, एन ध्रुव और एस ध्रुव। अब चुंबक के ध्रुव किसे कहते हैं, तो चुंबक के दो सिरे होते हैं। कितने, कोई भी जो चुंबक है उसके दो सिरे रहेंगे, उसे कहेंगे चुंबक के ध्रुव। तो परिभाषा आप यहाँ से लिखिएगा, देखिए चुंबक के दो सिरे होते हैं, उन्हें चुंबक के ध्रुव कहा जाता है। अब चुंबक के दो ध्रुव होंगे, पहला है दक्षिणी ध्रुव यानी कि एस ध्रुव, इसमें साफ साफ नजर आ रहा है बड़ी चुंबक में, देखिए छोटी को मैं अलग कर देता हूँ, और एक नज़र आ रहा है इसमें एन ध्रुव, इसे कहेंगे उत्तरी ध्रुव या उत्तर ध्रुव, ठीक है, उत्तरी ध्रुव भी कहते हैं, उत्तर ध्रुव भी कहते हैं, और दक्षिणी ध्रुव या दक्षिण ध्रुव, ठीक है भैया। अब रही बात इनके परिभाषाओं की, तो उत्तरी ध्रुव किसे कहेंगे, ये उत्तर दिशा की ओर संकेत करने वाले सिरे को हम उत्तरी ध्रुव कहेंगे, यानी एन को, नॉर्थ पोल। उत्तर दिशा की ओर जो ध्रुव संकेत करेगा उसको हम उत्तरी ध्रुव या उत्तर ध्रुव के नाम से के जानते हैं। इसे उत्तरोमुखी ध्रुव भी कहा जाता है और इसे किससे प्रदर्शित किया जाता है, एन से प्रदर्शित किया जाता है। फिर अगला है हमारा दक्षिणी ध्रुव। दक्षिणी ध्रुव किसे कहेंगे, आप स्वाभाविक बात है कि जब उत्तर की ओर दिशा की संकेत कराता तो उसे उत्तरी ध्रुव, तो भैया दक्षिणी ध्रुव किसे कहेंगे, जो दक्षिण दिशा की ओर संकेत करेगा।
दक्षिण दिशा की ओर संकेत करने वाले सिरे को हम दक्षिणी ध्रुव के नाम से जानते हैं। इसे दक्षिण ध्रुव भी कहा जाता है और या फिर दक्षिणोमुखी ध्रुव भी के नाम से भी जाना जाता है। बहुत सारे नाम हैं, इसे एस से प्रदर्शित किया जाता है। तो ये थे आपके ध्रुव के बारे में। अब रही बात ध्रुवों से संबंधित एक नोट्स करने योग्य बात है कि एक समान ध्रुवों को समजाति ध्रुव कहा जाता है, या सजाति भी बोलते हैं या समजाति भी कहते हैं। एक समान कौन कौन से, यहाँ पर देखिए एन एन, ठीक है, इनको कहेंगे समजाति और इन्हें कहेंगे विजाति, ठीक है। तो इस एक तरफ एन है, एक तरफ एस है, तो इन्हें कहेंगे हम विजाति ध्रुव और सजाति यानी एक ही जाति, यहाँ पर ये एक ही जात जात होंगे, ठीक है। अब आपको नजर आ रहा होगा, देखिए एक बात और क्लियर कर दूं यहाँ पर, देखिए अब प्रैक्टिकल में आ रहा है सामने, तो जैसे ही मैं ये समजाति ध्रुवों को इसकी तरफ ले जा रहा हूँ, देखिए ये अपने आप ही वहाँ चुंबक क्या हो रही है, दूर भाग रही है। इसी तरह एस को एस के पास ले जाओ, देखिए, ठीक है, ये ये यानी कि ये एन को एन के पास, इसे कहते हैं सजाति ध्रुव। तो सजाति ध्रुवों को हम जब ले जाएंगे तो वहाँ चुंबक अपने आप एक दूसरे से दूर जाएगी, तो इसे कहते हैं प्रतिकर्षण। क्या कहते हैं इसे? प्रतिकर्षण। लेकिन यदि हमने दोनों का विजाति लिया, विजाति अलग अलग जात, एन है एक तरफ एस है, तो विजाति लिया तो ये दूर नहीं भागेगी। देखिए अब क्या आ रही है, अपना पास आ रही है, देखिए देखिए हचकने का प्रयास कर रहा हूँ, नहीं हचक रही है ये। अब पर ऐसा किया था तो अब भले ही पास ले जाने का प्रयास कर रहे हो, वो अपने आप दूर जाए, तो ये कहलाएगा आपका सजाति ध्रुवों के बीच, ये सजाति ध्रुवों के बीच प्रतिकर्षण और विजाति ध्रुवों के बीच आकर्षण होता है। नोट कर लीजिएगा, बहुत ही बढ़िया है। अगले वीडियो में हम जानने वाले हैं कि चुंबक के ध्रुवों में कौन-कौन से गुण पाए जाते हैं, तो यहाँ से आप इसके नोट्स तैयार कर सकते हैं। बढ़िया से कंप्लीट करिएगा, अच्छे से नोट्स तैयार करते चलिए ताकि आपको परीक्षा में कोई भी कठिनाइयों का सामना ना करना पड़े।